Hello everyone, welcome back to another video Nikita beauty blog. So guys, summer बहुत ही अपनी चरम सीमा पे है एंड I think Delhi में अभी तो फ़िलहाल इतनी गर्मी नहीं पड़ी है। मे बी जब मैं ये वीडियो अपलोड करूँगी ना तो गर्मी ज़रूर हो जाने वाली है। एंड आज मैं आप लोगों के सामने शेयर कर रही हूँ बहुत सारे sunscreen का रिव्यू। एंड ये सारी ही sunscreen मैंने यूज़ करी है, मतलब आ, एकदम यूज़ नहीं करी, एक साल हो गया मुझे इन्हें यूज़ करते करते, तो मुझे अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो गया है कि किस स्किन टाइप के लोगों के लिए कौन सा वाला स्किन वो सॉरी sunscreen जो है वो अच्छा रहने वाला है। एंड सारी डिटेल मैं आज आप लोगों को इन जितनी भी मेरे पास sunscreen है सब बताऊंगी। बट वीडियो अगर पसंद आता है then please like कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा एंड बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा। एंड टेलीग्राम अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। बहुत सारे ऑफर्स होते हैं वो मैं आप लोगों को डायरेक्ट वहाँ पे शेयर कर देती हूँ, तो टेलीग्राम चैनल को ना फटाफट से जाके ज्वाइन कर लो एंड इंस्टाग्राम पे भी जाके मुझे फॉलो कर लो। सो विदाउट एनी बकवास let's get started. So guys, सबसे पहले जो मेरे पास sunscreen है this is the Astaberry Indulge sunscreen gel and S P F fifty है, P A plus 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 है। एंड ये वाली जो sunscreen है ये थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ इसकी एम आर पी है, फिफ्टी ग्राम की क्वांटिटी है मेरे पास, ठीक है। And it's sulphate free, paraben free, no animal tested and सारे ही मतलब अच्छे उस हिसाब से सही है। बट ये वाली जो sunscreen है ना मुझे थोड़ी सी you know sticky लगी है, just because I have oily skin. तो जिनकी ना ड्राई स्किन है तो उनके लिए ये वाली sunscreen काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है। एंड ये इसमें ना ब्रॉड स्पेक्ट्रम प्रोटेक्शन भी है, यानी कि U V A, U V B and blue light से भी, यानी कि जो फ़ोन की लाइट्स होती हैं, लैपटॉप की लाइट्स होती हैं ना, जो लाइट्स निकलती हैं उसमें से, तो उनके उनसे भी ये वाली जो sunscreen है प्रोटेक्ट करती है। तो मेरे हिसाब से ये Oily skin के लिए तो नहीं कहूँगी मैं, बट हाँ ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत ही सही वाली sunscreen है। अगर आप लोग ट्राई करना चाहते हो तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। नेक्स्ट जो sunscreen मेरे पास है this is from the Mamaearth ultra light Indian sunscreen with the carrot seed and turmeric. And ये वाली जो sunscreen है एस पी एफ फिफ्टी है, P A plus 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 है। एंड ये ना ट्रायल पैक है, स्मिटन से लिया था मैंने, ट्वेंटी फाइव ग्राम की क्वांटिटी है। वैसे M R P ninety nine rupees है, बट इसका ट्रायल अगर लेना चाहते हो तो स्मिटन से ही लेना गाइज़। एंड ये जो sunscreen है ना गाइज़, ड्राई स्किन वालों के लिए वाकई में बहुत ज़्यादा अच्छी है। मतलब ड्राई स्किन जिसकी थी ना उनको मैंने दिया एंड उनको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिले इस sunscreen से। तो ड्राई स्किन वालों के लिए ये वाली sunscreen highly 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 recommended है। अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो ज़रूर इसको एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा।
नेक्स्ट जो sunscreen है गाइस वो है गुड वाइब्स की तरफ से। ऑनेस्टली बताऊँ गाइस, गुड वाइब्स के बहुत से प्रोडक्ट्स हैं जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है रादर देन दिस sunscreen. ये वाली sunscreen मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। मे बी हो सकता है जस्ट बिकॉज आई है oily skin, dry skin वालों के लिए अच्छी हो सकती है ये। मैंने इसको ट्राई किया है गाइस, इतनी ज़्यादा ग्रीसी है ये, मतलब मैं क्या बताऊँ, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आती। एंड ये मेरी हाफ है, मतलब मैंने इसको दस पंद्रह दिन यूज़ किया था जस्ट बिकॉज रिव्यू के लिए। गाइस हमें अपनी स्किन ख़राब करनी पड़ती है अलग अलग प्रोडक्ट यूज़ कर करके, बट कोई नहीं, आप लोगों के लिए सब कुछ करेंगे हम, बट बस आप लोगों से वीडियो पे, मतलब आप लोग बस हमारी वीडियोस को लाइक करते रहा कीजिए एंड जितनी हम लोग मेहनत करते हैं गाइस उतना तो सपोर्ट किया कीजिए हमें। तो खैर इमोशनल बातें हो गई, खैर कोई नहीं। मेन बात करती हूँ sunscreen की। तो गाइस sunscreen मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगी, बट हाँ अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो भाई कौन रोक रहा है आपके हाथों को, जाओ और फटाफट से ऑर्डर कर लो जिसको लेना है। बट हाँ ड्राई स्किन वाले एक बार ज़रूर ट्राई करके देख लीजिए, मे बी आप पे सूट कर जाए। अच्छा जी, जो नेक्स्ट sunscreen है ये है न्यूट्रोजेना की ultra sheer dry touch sun block, S P F fifty है, P A plus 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 है। एंड ये वाली जो sunscreen है ये P U V A U V B से प्रोटेक्शन तो करती है, साथ ही साथ ये जो अल्ट्रा लाइट होती है ना उनसे भी प्रोटेक्शन देती है, ऐसा क्लेम है इनका, ठीक है। साथ ही साथ ये वाटर रेजिस्टेंस है, यानी कि अगर पानी वानी से मुँह भी, पसीने में मुँह हो जाए आपका या पानी से मुँह धो लो तब भी ये वाली sunscreen नहीं जाएगी कहीं, तो ये भाई क्लेम करते हैं। अब मैं आपको अपना ओपिनियन बताती हूँ। ये वाली जो sunscreen है oily skin oily skin के लिए काफ़ी ज़्यादा बेटर है, बट ये भी ना मुझे थोड़ी सी स्टिकी लगती है और जो मैं sunscreen यूज़ कर रही हूँ उनकी अपेक्षा, तो मतलब अगर हाँ रिकमेंड करूँगी मैं, बट इतना ज़्यादा मैं प्रेफर नहीं करूँगी इस sunscreen को क्योंकि इसके कंपैरिजन में और भी और अच्छी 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 sunscreen है। बट हाँ मैंने बहुत लोगों को सुना है कि ये वाली sunscreen बहुत ज़्यादा अच्छी है, बट गाइस मेरे केस में तो ये मुझे इतना मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं लगा, इसलिए मैंने आपको जो मुझे लगा मैंने वो बताया है। ऑल राइट गाइस, जो नेक्स्ट है वो है वाओ स्किन साइंस की sunscreen एंड मैट फिनिश वाली sunscreen है, एस पी एफ फिफ्टी फाइव है, P A plus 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 है। अच्छा S P A S P F क्या होता है, पी ए प्लस प्लस क्या होता है, sunscreen कितने अमाउंट में लगानी चाहिए, फुल डिटेल चाहते हो ना तो कमेंट करके बता देना, इसके ऊपर भी मैं आप लोगों को फुल डिटेल वीडियो बना दूंगी, ठीक है। एंड बात करूँ अगर इस वाले sunscreen की तो गाइस आंख बंद करके Oily skin वाले इसको ले लो, बिकॉज ये इतनी अच्छी क्रीम है, एकदम मैट फिनिश देती है आप लोगों को एंड बिल्कुल भी मतलब स्टिकीनेस नहीं लगती फेस पे लगाने के बाद, बिल्कुल भी वाइट कास्ट नहीं देती है। वाइट कास्ट का मतलब होता है कि जब आप sunscreen लगाते हो तो वो हल्का फुल्का ना वाइट कर देती है आपकी स्किन को, तो बिल्कुल ये वाली sunscreen नहीं करती है। पर्सनली मुझे इतनी ज़्यादा पसंद है, बट हाँ एक चीज़ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है इसकी पैकेजिंग, जस्ट बिकॉज ये जो ट्यूब है ना, मतलब जो पंप है सॉरी इसका, इस पंप में ना जब हम sunscreen यूज़ करते हैं तो उसके बाद जब दोबारा अप्लाई करते हैं ना, मतलब दोबारा जब मैं इसको पंप करती हूँ तो इस जो पहले जब मैंने पंप करा होगा तो उसकी जो थोड़ी बहुत क्वांटिटी है ना वो इस पंप में रह जाती है, तो इस वजह से जो हमारा प्रोडक्ट है ना वो थोड़ा सा वेस्ट हो जाता है। बस यही माइनस पॉइंट है, अदरवाइज़ ये ड्राई स्किन के लिए नहीं है, बट Oily skin के लिए बहुत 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 ही ज़्यादा अच्छी है। एंड गाइस जो अभी रिसेंटली मेरी फेवरेट चल रही है ना, this is the Dot and Key की vitamin C plus E super bright sunscreen with the S P F fifty P A plus plus plus. And ये जो sunscreen है गाइस ये U V A, U V B and blue light से भी प्रोटेक्शन देती है। मे बी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है हम लोगों को, लैपटॉप्स का, फ़ोन का यूज़ बहुत ज़्यादा करना पड़ता है, तो इस टाइम पे ये वाली sunscreen मतलब दो <laughs> मेरी ये जो, आ, ये जो सैशे है ना, मतलब सैशे नहीं बोतल है, ये ख़त्म हो चुकी हैं। एंड एम आर पी की बात करूँ तो it's four ninety five rupees, but अगर आप मेरा कूपन कोड अप्लाई करोगे ना तो आपको टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा इस पर, चाहो तो लेना ले सकते हो। अच्छा बात करूँ किस स्किन टाइप के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, मेरी Oily skin है तो मुझे तो भाई बहुत ज़्यादा सूट कर रही है। अगर आप में से कोई ड्राई स्किन वाला है ना और अगर इसको यूज़ कर रहा है तो मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा इस, क्योंकि मुझे नहीं पता कि ये ड्राई स्किन पे ये कैसी वर्क कर रही है, बट Oily skin के लिए तो बहुत ही अच्छी वाली वर्क कर रही है, क्योंकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना एक तो जेल बेस्ड है। एंड एक चीज़ और बता दूँ मैं, जो जेल बेस्ड होती है ना चीज़ें वो Oily skin के लिए काफ़ी ज़्यादा सही होती हैं, बट वाओ स्किन साइंस के sunscreen के केस में ना ये चीज़ फेल हो जाता है, क्योंकि वाओ, वाओ स्किन साइंस की जो sunscreen था वो काफ़ी ज़्यादा सही है Oily skin के लिए भी। तो ये वाली जो sunscreen है बहुत अच्छी है, रिकमेंडेड है।
सो गाइस जितनी भी sunscreen आज मैंने आप लोगों के सामने शेयर करी हैं सबका मैंने ऑनेस्ट रिव्यू बताया है। मे भी हो सकता है ये आप लोग की स्किन पर अलग वर्क करे, बट जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस था मैं आप लोग को वही शेयर करती हूँ। एंड आई होप आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है गाइस प्लीज़ लाइक करके जाना इस वीडियो को, सबके सामने शेयर भी कर देना। एंड इसी तरह से वीडियोस को प्यार देते रहिएगा। एंड जल्दी Giveaway अनाउंस होने वाला है, एंड तब तक के लिए चैनल को विजिट करके करके रखिएगा। तब तक के लिए take care and bye bye.